हे गाइस, आज हम आप लोगों को कक्षा 12 केमिस्ट्री के चैप्टर नंबर 1 ठोस अवस्था के आठ महत्वपूर्ण प्रश्न कराने वाले हैं। गाइस, ये सभी प्रश्न आप लोग तैयार कर लीजिएगा। अगर गाइस आप लोग रिवीजन कर रहे हैं तो इन्हीं प्रश्नों को लास्ट में रिवीजन करिए। अगर आप पहली बार पढ़ रहे हैं, अभी तक नहीं पढ़े हैं, तो केवल इन प्रश्नों को तैयार करके बोर्ड एग्जाम में जाइए। 100% अगर क्वेश्चन इस चैप्टर से आएगा तो इन्हीं प्रश्नों में से आएगा। देखिए, प्रथम चैप्टर ठोस अवस्था से कुल मिला के 5 अंक के प्रश्न पूछे जाने वाले हैं इस वर्ष। तो 5 अंक के अगर कोई प्रश्न आएगा तो यहाँ से ही आएगा जो मैं आपको क्वेश्चन दिया हूँ। तो चलिए गाइस, आज का यह वीडियो शुरू करते हैं। गाइस, मैं आपको बता दूं, इससे पहले हम आपको चैप्टर नंबर 1 के महत्वपूर्ण जो अति लघुत्तरीय टाइप के प्रश्न होते हैं, महत्वपूर्ण अति लघुत्तरीय प्रश्न में 3 प्रश्न आपको दे दिया हूं, ठीक है। और मैं इसके बाद लघु उत्तरीय प्रश्न भी दिया हूं एक ही वीडियो में आपको 3 लघु उत्तरीय प्रश्न और उसके बाद एक दीर्घ उत्तरीय प्रश्न। ये सभी प्रश्न आपको मैं पहले से दे चुका हूं इस चैप्टर का। आज मैं जो दूंगा यह मैं 8 आपको बहुविकल्पी प्रश्न दूंगा। आठों के बहुविकल्पी प्रश्नों का मैं सोल्यूशन भी कराऊंगा, साथ में समझाते हुए चलूंगा। आप लोग बस ध्यानपूर्वक इस वीडियो को देखिएगा, एक भी बहुविकल्पी प्रश्न इस वीडियो के बाहर और हमारे लेक्चर के बाहर नहीं जाने वाला है, क्योंकि बहुत ही एनालाइज के जरिए हम इस क्वेश्चन को स्किप कर रहे हैं, उठा रहे हैं, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। सबसे पहला क्वेश्चन आपके सामने है कि क्रिस्टल, एक क्रिस्टल ठोस है, एक क्रिस्टल ठोस कैसा होता है? एक क्रिस्टल ठोस कैसा होता है? ऑप्शन क्या है? लघु परासी होता है, या फिर दीर्घ परासी होता है, या निश्चित अनिश्चित परासी होता है, या उपरोक्त में से कोई नहीं होता है। इसमें से कौन सा ऑप्शन आपका सही है? एक क्रिस्टल ठोस जो होता है वह हमेशा ध्यान रखिएगा, क्रिस्टल जो ठोस होता है एक दूसरे परत के रूप में रखे होते हैं, इसलिए हमेशा क्रिस्टल ठोस जो है ऑप्शन नंबर ए सही होगा। क्या होगा? दीर्घ परासी होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 2 है। क्वेश्चन नंबर 2 क्या है? ग्रेफाइट क्या है? ग्रेफाइट क्या है? पहला ऑप्शन है आयनिक ठोस है, दूसरा ऑप्शन धात्विक ठोस, या फिर सहसंयोजी ठोस, या फिर आणविक ठोस। ग्रेफाइट क्या है, यह क्वेश्चन पूछा गया है। तो ग्रेफाइट आपका ऑप्शन नंबर सी सही होगा, सहसंयोजी ठोस है। ग्रेफाइट क्या है? सहसंयोजी ठोस है। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? पोटेशियम सल्फेट है, पोटेशियम सल्फेट है, तो पोटेशियम सल्फेट क्या है? आयनिक ठोस है, या फिर धात्विक ठोस है, या सहसंयोजी ठोस है, या फिर आणविक ठोस है। तो पोटेशियम सल्फेट जो होता है यह हमेशा आयनिक ठोस होता है, क्योंकि पोटेशियम प्लस चार्ज होता है और सल्फेट में माइनस चार्ज होता है। तो पोटेशियम सल्फेट क्या है? एक आयनिक ठोस है। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। गाइस, ये सभी प्रश्न आपके लिए इंपॉर्टेंट है आपके बोर्ड एग्जाम को लेकर। देखिए, अगर आपको इन सभी प्रश्नों को याद करके ही बोर्ड एग्जाम में जाना है, क्योंकि अगर बहुविकल्पी प्रश्न पूछे जाएंगे प्रथम चैप्टर से तो इन्हीं प्रश्नों में से पूछे जाएंगे, इससे बाहर ज़्यादा प्रश्न जाना मुमकिन नहीं है, ठीक है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 4 है आपके सामने। एक घनी क्रिस्टल में अच्छी दूरियों अथवा कोर की लंबाई होती है। एक घनी क्रिस्टल में अच्छी दूरी और कोर की लंबाई होती है। तो घन में क्या होता है आपको मालूम होगा, मैं समझा दूं आपको ये प्रश्न। एक घनी क्रिस्टल है, कोई क्रिस्टल है घन के आकार की है, तो घन में क्या होती है, अच्छी दूरियां या फिर कोर की लंबाई जो है एक घन के लिए बराबर होते हैं। घन के लिए चारों उसकी जितनी भी उसकी भुजाएं होती हैं, तीन भुजाएं होती हैं, लंबाई चौड़ाई ऊंचाई, तीनों के तीनों आपस में बराबर होते हैं एक घन के लिए। तो घनी क्रिस्टल के लिए अच्छी दूरियां क्या होंगी, बराबर होंगी। तो ऑप्शन नंबर ए सही हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि एफ सी सी एकक सेल की कोर की लंबाई ये है, एफ सी सी एकक सेल की कोर की लंबाई ये है और उनके परमाणु की त्रिज्या आर है। तो एफ सी सी के परमाणु की त्रिज्या उसके लंबाई में संबंध आपको बताना है। तो इसका संबंध बहुत ही अच्छा होता है, मैं इसको डेरिवेशन कराया था जब मैं यह चैप्टर पढ़ा रहा हूँ, पढ़ा रहा था। तो इसका संबंध क्या होता है, ऑप्शन नंबर बी सही होगा, R is equal to under root two upon four A. इसे कैसे कभी कभी इस प्रकार से लिखा जाता है, R is equal to under root two upon four A, ये ऑप्शन सही होगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर सिक्स है आपके सामने। क्वेश्चन नंबर सिक्स क्या है, निम्नलिखित में से किसके प्रति एकक कोशिका में परमाणुओं की संख्या दो होती है? तो किसके प्रति एकक कोशिका में परमाणुओं की संख्या दो होती है? तो ये बी सी सी के, सी सी के, ठीक है, ऑप्शन नंबर बी सही होगा। अंतः केंद्रित घनी एकक कोशिका में परमाणुओं की संख्या क्या होती है, दो होती है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर चलते हैं। धातु न्यूनता दोष किसमें पाया जाता है, किस क्रिस्टल में धातु न्यूनता दोष पाया जाता है? ऑप्शन क्या है, एन ए सी एल है, एफ ई ओ है, के सी एल है, जेड एन ओ है। तो इसमें से किसमें धातु न्यूनता दोष पाया जाता है? तो ऑप्शन नंबर बी सही होगा, एफ ई ओ में। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर आठ है आपके सामने। क्वेश्चन नंबर आठ क्या है कि फ्रैंकल तथा साटकी दोष दोनों प्रदर्शित करते हैं। ये क्वेश्चन हाई डिमांडेबल क्वेश्चन है क्योंकि ये क्वेश्चन कई बार बोर्ड एग्जाम में पूछा जा चुका है। तो इसका सही जवाब होगा option number D, A G B R. ये क्वेश्चन जेईई मेन में पूछा गया किसमें आपका फ्रैंकल और साटकी दोष दोनों पाया जाता है। तो इस क्वेश्चन को तैयार कर लीजिएगा। साथ में एक टिप्स आपको बता दूं, इस चैप्टर से कोई क्वेश्चन तैयार करना या मत करना भाई, एक क्वेश्चन तो जरूर तैयार कर लेना, फ्रैंकल और साटकी दोष, क्योंकि ये हंड्रेड परसेंट वाला क्वेश्चन है, आपके एग्जाम में हंड्रेड परसेंट पूछे जाएंगे। तो गाइस इन सभी क्वेश्चन के साथ ये वीडियो आज के लिए बस इतना ही, और इन सभी प्रश्नों को तैयार कर लीजिएगा। इससे पहले मैं जो अति लघुत्तरीय और बहुविकल्प सॉरी लघुत्तरीय दीर्घोत्तरीय प्रश्न दे चुका हूं, उन सभी क्वेश्चन को भी जाकर देख लेना। वीडियो का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में है, वहां पे मैं थोड़ा समझाया भी हूँ क्वेश्चन को किस प्रकार से पढ़ना है, और इन सभी क्वेश्चन का सोल्यूशन कब दूंगा उस वीडियो में बताया था। तो गाइस इसी तरह से तैयारी करते रहिए, हम आपके बेहतर तैयारी कराएंगे। शाम को जो क्लासेज होती है उसमें भी प्रेजेंट हुआ करिए, सभी के सभी लोग शाम के क्लासेस में प्रेजेंट हुआ हुआ करिए, क्योंकि अगर आप लोग क्लासेस में प्रेजेंट नहीं होंगे तो आपकी बहुत ही समस्या हो जाएगी, क्योंकि अंतिम समय चल रहा है। इस समय जितना भी पढ़ाई कर लो उतना ही कम रहेगा। तो गाइस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, ऑल द बेस्ट, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, धन्यवाद।